लता मंगेशकर के बाद एक और दुखद खबर, बापी लहरी अब नहीं रहे। मात्र उनहत्तर साल के उम्र में ही गायक संगीतकार बापी लहरी का निधन हो गया। अब बॉलीवुड एक और सदमे से गुजरेगा। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। उनहत्तर साल के बापी लहरी ने मुंबई के एक हॉस्पिटल में अपनी अंतिम सांस ली। बापीदा को ओएसए की परेशानी पिछले साल से ही थी। डॉक्टर दीपक नामजोशी उनका इलाज लगातार कर रहे थे। इस गंभीर समस्या से वो जूझते हुए क्रिटी केयर हॉस्पिटल में 29 दिन तक भर्ती रहे। फिर 15 फरवरी को ठीक होने के बाद उनको डिस्चार्ज कर दिया गया, लेकिन डिस्चार्ज के दूसरे दिन ही उनकी तबीयत दोबारा बिगड़ी। फिर रात को 11:45 में उनको दोबारा हॉस्पिटल में भर्ती किया गया, पर डॉक्टर उन्हें बचाने में नाकामयाब रहे। बापीदा का अंतिम संस्कार गुरुवार को किया जाएगा। बापी लहरी पिछले कुछ सालों से बीमार चल रहे थे। उनमें कोरोना के भी लक्षण नजर आए थे। तब से ही ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में उनको डॉक्टर के निगरानी में रखा गया। नरेंद्र मोदी ने भी उनको श्रद्धांजलि दी। लिखा, श्री बापी लहरी जी का संगीत सर्वांगीण था। कई पीढ़ियों के लोग उनके संगीत से खुद को जोड़ते हुए महसूस करते हैं। उनके खुशमिजाज स्वभाव सभी को याद रहेगा। उनके निधन से मैं दुखी हूँ। उनके परिवार और प्रशंसकों के प्रति मेरा संवेदन। ओम शांति। सेलिब्रिटी ने भी काफ़ी दुखद जताई, क्योंकि लता मंगेशकर को खोने के बाद अब बापीदा के निधन पर सितारे फिर से गमगीन हो गए। बापीदा का असली नाम आलोकेश लहरी है। उन्हें 70 से 80 के दशक में बॉलीवुड को एक से बढ़ के एक आइकॉनिक गाने दिए। मिथुन चक्रवर्ती का I am a disco dancer आज भी लोगों की जुबानी पर है। वो बापीदा ही थे जिनकी आवाज़ ने इस गाने को घर घर पॉपुलर किया। बाद में बापीदा को डिस्को किंग के नाम से भी जाना गया। आज भी लोग उनके गाने को उतना ही पसंद करते हैं जितना पहले पसंद किया करते थे। उनके गाने की जो आवाज़ है वो लोगों को एक अलग ही फीलिंग लेकर आती है। आप कितने बड़े फ़ैन हैं बापीदा के, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। Thank you.